टॉपिक है हमारा एंगुलर वेरिएबल्स, ठीक है, और relation between angular and linear variables. तो बच्चों, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले अगर लेक्चर के दौरान कोई बात आपको समझ नहीं आती या कोई क्वेश्चन आपके जहन में हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो एंगुलर वेरिएबल्स कौन कौन से होते हैं? जिस तरह आपने पढ़ा, हमारे पास पोजीशन होती है, लीनियर वेलोसिटी होती है, लीनियर Acceleration होता है, डिस्टेंस होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है। बिल्कुल इसी तरह से जब कोई ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा होता है, angular motion में होता है, तो उस वक्त उसका जो डिस्प्लेसमेंट होता है या वेलोसिटी होती है या उसका Acceleration होता है, वो सारे वेरिएबल्स जो हैं वो एंगुलर होते हैं। Angular displacement, angular position, angular velocity, ठीक है, और angular displacement वगैरह वगैरह। तो बच्चों, हम स्टार्ट करेंगे एंगुलर पोजीशन से कि एंगुलर पोजीशन क्या होती है। पोजीशन से फिर हम जाएंगे डिस्प्लेसमेंट पे, डिस्प्लेसमेंट से फिर वेलोसिटी पे, और वेलोसिटी से फिर Acceleration पे। तो सबसे पहले what is angular position. बच्चों, ये एक डिस्क है, आप सब इससे वाकिफ हैं। ये डिस्क एक रिजिड बॉडी है। बच्चों, रिजिड बॉडी क्या होती है? कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट जिसके अंदर तमाम उसके जो पार्ट्स हैं वो आपस में लॉक्ड हों, ठीक है, यानी कि अगर ये डिस्क रोटेट करे, रिजिड बॉडी रोटेट करे, तो वो सारे के सारे जो उसके पार्टिकल्स हैं जिनसे मिलकर वो रिजिड बॉडी बनी है, वो सारे के सारे भी एक ही वेलोसिटी के साथ रोटेट करें, ठीक है। और रिजिड बॉडी के अंदर किसी भी दो पॉइंट्स के दरमियान जो डिस्टेंस है वो हमेशा फिक्स्ड रहे, इस तरह से कि सारे पार्टिकल आपस में लॉक रहें। ऐसे किसी भी ऑब्जेक्ट को हम बोलते हैं रिजिड बॉडी। तो ये डिस्क जो है ये एक रिजिड बॉडी है। इसी तरह से मेरे पास और भी बहुत सारे एग्जांपल्स हैं। ये डस्टर भी एक रिजिड बॉडी है, या मेरे पास बोर्ड मार्कर्स हैं तो वो भी एक रिजिड बॉडी है। तो बच्चों, अब इसी डिस्क को मैं यहां पर बोर्ड पे बनाता हूं और हम समझने की कोशिश करते हैं कि एंगुलर पोजीशन क्या होती है। तो बच्चों, यहां देखिए, ये हमारी डिस्क है और ये डिस्क का सेंटर है, डिस्क का सेंटर है O, ठीक है। ये डिस्क जो है ये अपने सेंटर के अबाउट रोटेट कर रही है, ठीक है बच्चों। सेंटर में से पास होने वाली स्ट्रेट लाइन, इसे बोलते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन। ये सेंटर है और सेंटर से जो लाइन, ऐसी लाइन जो सेंटर से परपेंडिकुलरली पास हो रही हो, सेंटर के परपेंडिकुलर हो, इस लाइन को हम कहते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो बच्चों, ये है एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारी डिस्क जो है वो इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट रोटेट कर रही है, ठीक है बच्चों। तो हमारी डिस्क जो है वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है और उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन जो है उसकी डायरेक्शन ये है, जैसे मैंने पहले बनाई है, ये इस डिस्क का सेंटर है। बच्चों अब एंगुलर पोजीशन को समझने के लिए या एंगुलर पोजीशन को डिस्क्राइब करने के लिए, एंगुलर पोजीशन को डिस्क्राइब करने के लिए हम यहां पर इस डिस्क के ऊपर एक रेफरेंस लाइन बना लेते हैं खुद से। तो ये है हमारी एक फिक्स रेफरेंस लाइन। यहां पर और बातें भी आपने ज़हन में रखनी है। ये जो सेंटर है ये भी फिक्स्ड है, हमारा एक्सिस ऑफ रोटेशन जो है वो भी फिक्स्ड है। बच्चों ये रेफरेंस लाइन हमने यहां पर ड्रॉ कर ली है। अब आपको पता है कि ये डिस्क जो है ये बहुत सारे पार्टिकल्स से मिलकर बनी है, तो ऐसा ही कोई एक पार्टिकल हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये एक पार्टिकल हमने सेलेक्ट कर लिया। <clears throat> इस पार्टिकल का जो डिस्टेंस है सेंटर से वो r है, ठीक है। ये r को हम इसका पोजीशन वेक्टर भी बोल सकते हैं, r को हम इसका पोजीशन वेक्टर भी बोल सकते हैं। अच्छा, अब ये जो पार्टिकल है, ये पार्टिकल जब डिस्क रोटेट करेगी तो ये पार्टिकल भी रोटेट करेगा, लेकिन जब ये पार्टिकल रोटेट करेगा तो रोटेट करते हुए बच्चों ये क्या बनाएगा, ये एक सर्कल बनाएगा, यानी कि ये पार्टिकल जो है एक सर्कुलर पाथ में मूव करेगा। अब एंगुलर पोजीशन क्या है बच्चों, स्टार्ट में जिस वक्त पार्टिकल यहां पे था, इस रेफरेंस लाइन के साथ वो जो एंगल बना रहा था उस एंगल को हम कहते हैं एंगुलर पोजीशन। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि angle subtended with reference line, angle subtended with reference line is called angular position. Circular motion में और angular motion में थोड़ा सा डिफरेंस है, और वो डिफरेंस क्या है बच्चों, इस अगर सिंगल पार्टिकल की, अगर इस सिंगल पार्टिकल की बात की जाए तो ये सिंगल पार्टिकल जो मूव कर रहा है तो इस पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो tangent to the circle direction में है। इस वेलोसिटी को कहते हैं टेंजेंशियल वेलोसिटी, और ये angular velocity नहीं है। और ये पार्टिकल मूव करते हुए आप देख रहे हैं कि एक सर्कल बना रहा है, तो इस पार्टिकल के मोशन को, अगर सिर्फ इस पार्टिकल के मोशन को इंडिविजुअली देखा जाएगा तो इसका मोशन सर्कुलर होगा और इसकी वेलोसिटी जो है वो टेंजेंशियल वेलोसिटी होगी। लेकिन अगर इस पार्टी, अच्छा एक और बात है, ये जो r है ये r fixed है। अगर इस पार्टिकल के मोशन को विद रिस्पेक्ट टू सेंटर देखा जाएगा तो फिर इस पार्टिकल के मोशन को रिप्रेजेंट करने वाली हमारे पास ये ग्रीन लाइन जो आपको नजर आ रही है ये है। इसका मतलब है कि अगर इस पार्टिकल का motion with respect to centre देखा जाएगा तो विद रिस्पेक्ट टू सेंटर देखने के लिए ये जो लाइन है ये लाइन रिप्रेजेंटेटिव है।
ठीक है, अगर आप इस पार्टिकल का motion with respect to centre देखेंगे तो किसकी मदद से देखेंगे? इस लाइन की मदद से। और जब ये पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा होगा तो ये लाइन क्या कर रही होगी? ये लाइन ऐसे रोटेट कर रही होगी। ठीक है बच्चों, तो इसका मतलब है कि पार्टिकल का अगर इंडिविजुअल मोशन देखा जाएगा तो वो सर्कुलर है, लेकिन अगर उसी मोशन को विद रिस्पेक्ट टू सेंटर देखा जाएगा तो फिर वो मोशन क्या है? angular motion है। तो ये एक बुनियादी फर्क है circular motion में और angular motion में। तो यहां पर हमने डेफिनेशन की एंगुलर पोजीशन की। अब हम आगे बढ़ेंगे angular displacement की तरफ, लेकिन उस तरफ जाने से पहले यहां पर कुछ और definitions हम करते जाते हैं। बच्चों ये जो एंगल थीटा है, ये एंगल थीटा हमारे पास बराबर होता है arc length divided by radius. बच्चों जो आर्क लेंथ है, यहां से यहां तक ये पार्टिकल जो फासला तय कर रहा है, इस फासले को, इस डिस्टेंस को हम आर्क लेंथ बोल सकते हैं और इसको हम s से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और रेडियस को r से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो theta is equal to s over r। तो यहां से अगर मैं s की वैल्यू निकालूं तो s हमारे पास आएगा r theta. ये हमारे पास बन गई है जी इक्वेशन 1। अब ये रिलेशन है s, r और थीटा में। r क्या है? रेडियस, थीटा क्या है? एंगुलर पोजीशन, और s क्या है? Arc length. इन तीनों के दरमियान रिलेशन हम इस इक्वेशन से देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, एक और चीज है यहां पर बच्चों, अगर ये पार्टिकल एक कंप्लीट रोटेशन लेता है, एक ट्रिप अपना पूरा करता है, एक रोटेशन कंप्लीट करता है, तो एक कंप्लीट रोटेशन जो है वो किसके बराबर होता है? वन कंप्लीट रोटेशन या one revolution is equal to 2 pi radian. ये रेडियन क्या है ये भी हम आगे चल के देखते हैं। इसे हम कह लेते हैं जी इक्वेशन ए। इसी तरह से वन रेवोल्यूशन जो है अगर एंगल की शक्ल में देखा जाए तो बच्चों एक पूरा सर्कल जो होता है वो 360 डिग्री एंगल के बराबर होता है। इसका मतलब है कि वन रेवोल्यूशन को एंगल की शक्ल में देखा जाए तो 360 डिग्री के बराबर होगा। ये हमारी इक्वेशन है बच्चों बी। अब इन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर किया जा सकता है क्योंकि दोनों की लेफ्ट हैंड साइड बराबर है, दोनों की राइट हैंड साइड भी बराबर होगी। तो बच्चों हम इसको यूं लिख सकते हैं कि 2 pi radian is equal to 360 degree, और यहां से 2 पाई मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो बच्चों ये हमारे पास आ जाएगा 1 radian is equal to 360 over 2 pi। बच्चों यहाँ पाई की वैल्यू पुट करें, पाई की वैल्यू आपको पता है कितनी है, 3.14 समथिंग आगे, ठीक है जी। तो पाई की वैल्यू पुट करें और सिंप्लीफाई करें तो ये हमारे पास आ जाएगा 57.3 डिग्री। तो बच्चों 1 radian is equal to 57.3 degrees। तो यहाँ पर ये दो प्रूफ्स भी हमने कर लिए हैं साथ साथ, S is equal to r theta और 1 radian is equal to 57.3 degrees। तो बच्चों एंगुलर पोजीशन के फौरन बाद हम चलते हैं angular displacement की तरफ। अब हमारे पास है जी angular displacement. बच्चों जिस तरह यहां पर हमने एक रिजिड बॉडी की एग्जांपल ली है, ठीक है, बिल्कुल इसी तरह हम यहां पर दोबारा एक रिजिड बॉडी की एग्जांपल लेते हैं और ज़रूरी नहीं है कि हम कोई डिस्क ही लें, ठीक है जी, हम डिस्क के अलावा कोई और रिजिड बॉडी भी ले सकते हैं। तो फ़र्ज़ करें कि हमारे पास ये बच्चों हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ये हमारे पास एक्स एक्सिस है, ये हमारे पास वाई एक्सिस है और ये हमारे पास z axis है। यहाँ पर हमारे पास एक रिजिड बॉडी है बच्चों, ये एक रिजिड बॉडी है, ये जो ग्रीन आपको नजर आ रही है, और इसकी शेप जो है वो इर्रेगुलर है, इर्रेगुलर शेप की कोई भी रिजिड बॉडी है हमारे पास। और बच्चों ये इस रिजिड बॉडी का सेंटर है ओ, यहां से ये रिजिड बॉडी फिक्स है। अब ये रिजिड बॉडी जो है ये रोटेट कर रही है इस डायरेक्शन में, काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये रोटेट कर रही है। और बच्चों ये है इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन जो इसके सेंटर में से पास हो रहा है, और यहाँ पर ये एक्सिस ऑफ रोटेशन कौन सा है, ये z axis है। ठीक है बच्चों, अगर मैं थोड़ा सा आपको और एक्सप्लेन करूं तो ये देखिए, ये आपका है एक्स एक्सिस, ये आपका है वाई एक्सिस और ये आपका रिजिड बॉडी है। आपका रिजिड बॉडी जो है वो रोटेट कर रहा है, ठीक है जी, इस तरह से एक्स और वाई प्लेन के दरमियान, ये आपका एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ठीक है जी, इसके दरमियान आपका रिजिड बॉडी पड़ा है, ठीक है। और ये जो तीसरा एक्सिस है z axis, ठीक है, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, ठीक है, इसके अबाउट वो रोटेट कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपका रिजिड बॉडी इस तरह से रोटेट कर रहा है और ये है उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो यूं आप बता सकते हैं कि ये आपका रिजिड बॉडी पड़ा है, ठीक है जी, इस तरह से रिजिड बॉडी रोटेट कर रहा है और ये उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन है। तो बच्चों पहले की तरह हम फिर क्या करते हैं, हम एक पॉइंट पार्टिकल उस रिजिड बॉडी के अंदर कंसीडर कर लेते हैं, क्योंकि रिजिड बॉडी जो है वो बहुत सारे पार्टिकल से मिलकर बनता है। तो ऐसा ही कोई एक पार्टिकल हम यहां पर सेलेक्ट कर लेते हैं। ये है पार्टिकल P जो हमने सेलेक्ट कर लिया। और बच्चों ये जो x axis है ये हमारी रेफरेंस लाइन है, और इस वक्त जिस पॉइंट पे हमारा पार्टिकल है इस पॉइंट को हम कह देते हैं पॉइंट A, और हमारे पार्टिकल का जो एंगल है x axis के साथ इसको हम थीटा आई कह देते हैं। तो बच्चों हमारे पार्टिकल की जो एंगुलर पोजीशन है वो क्या है, थीटा आई। ठीक है, अब क्या होता है कि हमारी चूंकि रिजिड बॉडी रोटेट कर रही है, अगर ये रिजिड बॉडी रोटेट कर रही है तो ये पॉइंट भी इसके साथ साथ क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। तो आफ्टर सम टाइम, कुछ टाइम के बाद हमारा जो पार्टिकल है वो एक नई पोजीशन पे चला जाता है। अब जो नई पोजीशन है इसको हम कह देते हैं जी बी। अब जो हमारे पार्टिकल का एंगल है, पहले एंगल कितना था, थीटा आई था। अब जब ये पार्टिकल ए से बी पे पहुंच गया, पहले ये ए पे था अब ये बी पे पहुंच गया, तो ए से बी तक जाते हुए जो नया एंगल है वो क्या हो गया, थीटा एफ हो गया। हमारी एंगुलर पोजीशन जो है वो चेंज हो गई। पहले हमारी एंगुलर पोजीशन थी थीटा आई, अब हमारी एंगुलर पोजीशन हो गई थीटा एफ। तो बच्चों एंगुलर पोजीशन में जो चेंज आया है that change is called angular displacement. तो ये जो चेंज आया है इस चेंज को हम कैसे निकाल सकते हैं, change in theta is equal to theta f minus theta I। तो बच्चों एंगुलर पोजीशन में जो चेंज आया है that is called angular displacement. तो यहां पर ये जो आपको नजर आ रहा है डेल थीटा, ये डेल थीटा आपका angular displacement है। तो आप इसको डिफाइन कर सकते हैं कि change in angular position, change in angular position is called angular displacement. यहां पर मैं फिर बार बार आपसे कह रहा हूं कि आपने angular motion में और circular motion में फर्क करना है। अगर आप एंगुलर पोजीशन की बात कर रहे हैं तो इस पार्टिकल की जो एंगुलर पोजीशन है वो विद रिस्पेक्ट टू ओ ली जाएगी, और वो कैसे ली जाएगी, वो ली जाएगी इस एंगल की मदद से। और वैसे जो इसकी पोजीशन है, अगर आप with respect to O, with respect to centre position नहीं ले रहे तो फिर इस पार्टिकल की पोजीशन क्या है, ए, और यहां पर इसकी पोजीशन क्या है, बी, और ए से बी तक मूव करते हुए ये कुछ फासला इसने तय किया, ठीक है। लेकिन अगर आप एंगुलर पोजीशन की बात करेंगे तो एंगुलर पोजीशन हमेशा किससे ली जाएगी, एंगल से। तो यहां पर इसकी एंगुलर पोजीशन है with respect to centre theta i, और जब ये यहां पहुंच गया है तो इसकी नई एंगुलर पोजीशन है with respect to centre theta f। तो ये जो एंगल की फॉर्म में चेंज आया है, ये जो एंगुलर पोजीशन चेंज हुई है, इस एंगुलर पोजीशन में चेंज को हम angular displacement कहेंगे और angular displacement को हम डेल थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। और बच्चों इसका जो यूनिट है वो है रेडियन। angular displacement का यूनिट क्या है? रेडियन है। एक और बात है यहां पर, इसकी angular displacement की डायरेक्शन कैसे ली जाएगी? बच्चों angular displacement की डायरेक्शन फाइंड करने के लिए हम राइट हैंड रूल यूज करेंगे। राइट हैंड रूल के मुताबिक जिस डायरेक्शन में हमारी रिजिड बॉडी रोटेट कर रही है, अब हमारी रिजिड बॉडी ऐसे रोटेट कर रही है, ठीक है, ये हमारी रिजिड बॉडी पड़ी है जैसे मेरा हाथ है, या आप यूं समझ लें कि ये हमारी रिजिड बॉडी पड़ी है और इस तरह से रोटेट कर रही है, ये देखें ऐसे रोटेट कर रही है ये। तो जिस डायरेक्शन में हमारी रिजिड बॉडी रोटेट कर रही है उधर आप अपनी फिंगर्स को कर्ल करें और थंब को सीधा कर लें। जिस डायरेक्शन में थंब होगा, यानी कि जो आपके एक्सिस ऑफ रोटेशन की डायरेक्शन है वही डायरेक्शन होगी हमारे angular displacement की। तो जितनी भी एंगुलर क्वांटिटीज हैं उनकी डायरेक्शन हम हमेशा राइट हैंड रूल से ही मालूम करते हैं। तो बच्चों अभी हमने डिस्कस कर लिया है angular displacement और उसके साथ एंगुलर पोजीशन। तो आगे हम बढ़ते हैं angular velocity की तरफ। अब हम बात करने जा रहे हैं जी angular velocity की। बच्चों angular velocity क्या है? How fast the rigid body is rotating. आपकी रिजिड बॉडी जो रोटेट कर रही है वो कितना फास्ट रोटेट कर रही है, ठीक है। अब इसको हम कहेंगे उसकी angular velocity, या दूसरे लफ्जों में जो angular displacement में चेंज आ रहा है वो चेंज किस तरह, कितना फास्ट आ रहा है वो चेंज, या कितना स्लो आ रहा है, ठीक है, तो उसे हम बोलेंगे angular velocity. या दूसरे लफ्जों में angular displacement में जो चेंज आ रहा है उस चेंज को अगर हम टाइम के साथ मेजर कर लें तो वो टाइम के साथ मेजर करना क्या कहलाएगा? Angular velocity. तो बच्चों जब भी हम angular velocity की बात करेंगे या Acceleration की बात करेंगे तो हम ऑन the average बात कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हमारी जो एवरेज angular velocity है बच्चों, angular velocity को ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं और ये बराबर होगी चेंज इन एंगुलर पोजीशन या change in angular displacement with respect to time, ठीक है। तो ये है हमारी angular velocity. आप कह सकते हैं rate of change of angular displacement is called angular velocity. बच्चों angular velocity का जो यूनिट होगा हमारे पास, ये देखें ये angular displacement है, इसका यूनिट होता है रेडियन और टाइम का यूनिट क्या है? सेकंड। तो radian per second is the unit of angular velocity.
बच्चों इसके अलावा हमारे पास इंस्टेंटेनियस angular velocity भी हो सकती है। इंस्टेंटेनियस angular velocity ये क्या होती है? Angular velocity at any instant of time is called instantaneous angular velocity. तो बच्चों इंस्टेंटेनियस angular velocity को हम W instantaneous से रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ पर हमें लिमिट लगानी पड़ती है क्योंकि ये हम बात करें at any instant of time. अब ये जो इंस्टेंट ऑफ टाइम होता है ये इतना शॉर्ट इंटरवल होता है टाइम का कि हमें यहाँ टाइम के साथ लिमिट लगानी पड़ेगी। Limit time approaches to zero. Time इतना शॉर्ट है, टाइम इंटरवल इतना शॉर्ट है, इतना स्मॉल है कि हमें वो अप्रोचेस टू जीरो है, जीरो नहीं है लेकिन अप्रोचेस टू जीरो है, इसलिए हमें यहाँ पर लिमिट लगाना पड़ा। तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा जी del theta over del t, और इस पूरे फार्मूले को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं with d theta over d t। तो बच्चों हमारी इंस्टेंटेनियस angular velocity किसके बराबर है? D theta over d t। अब यहां पर फिर वही बात है, मैं दोबारा से फिर आपसे कहूंगा कि हमें लीनियर वेलोसिटी में या टेंजेंशियल वेलोसिटी में और angular velocity में फर्क सीखना है। बच्चों ये देखिए, ये जो पार्टिकल था, ये पार्टिकल इस वक्त, ये पार्टिकल पॉइंट ए पे है, उसके बाद ये चला गया पॉइंट बी पे। मैं इसी फिगर को जरा यहां बना लेता हूं, जरा आपको क्लियर हो जाएगा, थोड़ी कंफ्यूजन आपकी दूर हो जाएगी। ये देखिए जी, ये हमारा एक्सिस, हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, ठीक है।
ਇਹਦੇ ਆਇਆ
हमने कहा कि शुरू में हमारा पार्टिकल जो है वो यहाँ पे था, इस पोजीशन को हमने ए कहा, फिर हमारा पार्टिकल एक नई पोजीशन पे चला गया, पोजीशन बी पर।
ਰਾਤੀ ਆਏਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਆ ਉਹ ਲੋਡਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹਦੇ।
बच्चों सेंटर से इस पार्टिकल तक जो डिस्टेंस है वो r है, रेडियस वेक्टर, और ये फिक्स्ड डिस्टेंस होता है। यहां पर भी ये क्या होगा? R होगा। बच्चों हमारे पार्टिकल ने मूव किया A से B तक, A से B तक मूव करते हुए इसने कुछ डिस्प्लेसमेंट, कुछ डिस्टेंस ट्रेवल किया S। ये डिस्टेंस इसका सिंपल डिस्टेंस है, लेकिन अगर आप angular displacement की बात करेंगे तो फिर वो किस सेंस में लेते हैं हम? वो हम लेते हैं विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन। और वो कैसे लेते हैं बच्चों? जब ये पॉइंट ए पे था तो इसका एंगल था थीटा आई, जब ये पॉइंट बी पे चला गया तो नया एंगल बना थीटा एफ, ठीक है। तो थीटा आई से थीटा एफ जो एंगल में चेंज आया ये कहलाता है angular displacement. यानी कि अगर इस पार्टिकल के मोशन को विद रिस्पेक्ट टू सेंटर देखा जाएगा तो हम इस लाइन की मदद से देखेंगे और इसका, इस लाइन का मोशन कैसा है? एंगुलर। लेकिन इस पार्टिकल का इंडिविजुअल मोशन देखेंगे तो वो क्या होगा? सर्कुलर। इसी तरह से बच्चों इस पार्टिकल की जो वेलोसिटी है अगर हम यहाँ पर देखें तो एक इसकी वेलोसिटी जो है ये ए से बी तक मूव करते हुए ये टेंजेंट डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी है, इसको हम कहेंगे टेंजेंशियल वेलोसिटी या सिंपल लीनियर वेलोसिटी। क्योंकि अगर ये पार्टिकल मुसलसल ऐसे मूव करता रहे तो ये क्या बनाएगा, ये एक सर्कल बनाएगा। तो इसकी वेलोसिटी किसी भी पॉइंट पे अगर आप निकालना चाहते हैं तो आप टेंजेंट ड्रॉ करके इसकी वेलोसिटी निकाल सकते हैं। तो ये वेलोसिटी जो टेंजेंट टू सर्कल डायरेक्शन में है ये इसकी लीनियर वेलोसिटी या टेंजेंशियल वेलोसिटी है। लेकिन अगर इसकी वेलोसिटी को देखा जाएगा विद रिस्पेक्ट टू, अगर इस पार्टिकल की वेलोसिटी को देखा जाएगा विद रिस्पेक्ट टू सेंटर, तो उसके लिए फिर पार्टिकल की वेलोसिटी को नहीं देखा जाएगा बल्कि इस लाइन की वेलोसिटी को देखा जाएगा। और इस लाइन की जो वेलोसिटी है, जो ग्रीन लाइन आपको नजर आ रही है, इस लाइन की जो वेलोसिटी है वो है angular velocity. तो बच्चों ये फर्क है लीनियर वेलोसिटी में, angular velocity में, angular motion में और circular motion में। क्लियर हो गया? तो angular velocity के बाद हम आगे बढ़ेंगे angular acceleration की तरफ। जी बच्चों, अब हम देखने जा रहे हैं angular acceleration को। तो angular acceleration क्या होता है जी? angular acceleration होता है हमारे पास how fast angular velocity is changing. Angular velocity में जो चेंज आ रहा है वो कितना फास्ट आ रहा है, या angular velocity में जो चेंज आ रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, अगर उस चेंज को टाइम के साथ मेजर किया जाए, उस चेंज को टाइम के साथ देखा जाए, तो वो कहलाएगा angular acceleration. बच्चों rate of change of angular velocity is called angular acceleration, और angular acceleration को हम अल्फा से रिप्रेजेंट करते हैं और ये बराबर है change in angular velocity with respect to time या rate of change of angular velocity. तो बच्चों ये हमारे पास है एवरेज angular acceleration. इसके अलावा हमारे पास इंस्टेंटेनियस angular acceleration भी होता है। जिस तरह इंस्टेंटेनियस angular velocity होती है, तो angular acceleration at any instant of time is called instantaneous angular acceleration. तो बच्चों इसको हम अल्फा इंस्टेंटेनियस से रिप्रेजेंट करेंगे, और चूंकि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये इंस्टेंट ऑफ टाइम जो होता है ये इतना स्मॉल टाइम इंटरवल है, इतना शॉर्ट टाइम इंटरवल है कि ये जीरो को अप्रोच करता है। जीरो नहीं होता लेकिन बहुत ही स्मॉल होता है, इसलिए हमें यहाँ पर लिमिट लगाना पड़ता है। Limit time approaches to zero change in angular velocity with respect to time, और इसी को हम क्या लिख सकते हैं, <clears throat> d omega over dt। तो बच्चों इंस्टेंटेनियस angular acceleration जो हमारे पास है ये बराबर आ गया d omega over dt। बच्चों एंगुलर पोजीशन को देखा हमने, उसके बाद angular displacement को देखा, उसके बाद angular velocity को देखा, उसके बाद हमने angular acceleration को देखा। तो बच्चों angular acceleration और angular velocity इनकी डायरेक्शन भी राइट हैंड रूल से ही निकाली जाएगी। जिस डायरेक्शन में हमारा ऑब्जेक्ट रोटेट कर रहा है, आप अपनी फिंगर्स को कर्ल करें, उस डायरेक्शन में रोटेट करें और थंब को सीधा कर लें, तो ये थंब जो है वो आपको डायरेक्शन बताएगा angular displacement की भी, angular velocity की भी और angular acceleration की भी। तो इसकी वो वेलोसिटी जो टेंजेंट टू सर्कल डायरेक्शन में है, इस वेलोसिटी को हम कहेंगे टेंजेंशियल वेलोसिटी या लीनियर वेलोसिटी। और वो वेलोसिटी जो इस लाइन की है, ये लाइन भी इस पार्टिकल को ही रिप्रेजेंट कर रही है लेकिन विद रिस्पेक्ट टू सेंटर। तो इस लाइन की जो वेलोसिटी होगी या इस पार्टिकल की velocity with respect to a fixed centre, वो वेलोसिटी होगी एंगुलर। तो बच्चों हमने पढ़ा हुआ है, डिवाइड कर दें यहां भी और यहां भी। बच्चों ds over dt, ds over dt क्या बन जाएगा? ds over dt बन जाएगा हमारे पास हमारी linear velocity, rate of change of displacement, rate of change of linear displacement is equal to linear velocity, और ये r वैसे ही आ जाएगा, d theta over dt, ये वाला ये है rate of change of angular displacement। तो rate of change of angular displacement किसके बराबर आ गया? ओमेगा के बराबर आ गया। तो बच्चों ये हमारे पास रिलेशन आ गया लीनियर वेलोसिटी में और angular velocity में, v is equal to r omega। इसी तरह से हम लीनियर Acceleration और angular acceleration में भी रिलेशन बना सकते हैं, इसी को ही हम फॉलो करते हैं। तो बच्चों dv is equal to r d omega। अगर हम इंस्टेंटेनियस angular velocity लें और इंस्टेंटेनियस लीनियर वेलोसिटी लें तो ये इंस्टेंटेनियस लीनियर वेलोसिटी क्या होगी? dv, और इंस्टेंटेनियस angular velocity क्या होगी? d omega. तो बच्चों यहां पर हम फिर दोबारा से dt से डिवाइड कर देते हैं, तो dv और dt ये क्या हो गया? लीनियर Acceleration, ये r ऐसी आ गया, और d omega over dt हमारे पास क्या आ गया? Angular acceleration। तो बच्चों ये हमने रिलेशन बना दिया लीनियर Acceleration और angular acceleration के दरमियान। इसी तरह से लीनियर वेलोसिटी और angular velocity, इस वेलोसिटी को हम टेंजेंशियल वेलोसिटी भी कह सकते हैं और इस Acceleration को हम टेंजेंशियल Acceleration या सिंपली हम इसको सेंट्रीपिटल Acceleration भी कह सकते हैं। तो ये जो Acceleration है इसको हम सेंट्रीपिटल Acceleration भी कह सकते हैं। बच्चों इसके बाद हमारे पास इक्वेशंस ऑफ मोशंस हैं। इक्वेशंस ऑफ मोशंस हमारे पास हैं लीनियर मोशन के लिए और angular motion के लिए। तो बच्चों लीनियर मोशन और angular motion, बच्चों लीनियर मोशन में हमारे पास डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? S, और angular motion में थीटा। लीनियर मोशन में हमारे पास वेलोसिटी क्या होती है? v, और angular motion में ओमेगा। लीनियर मोशन में Acceleration क्या होता है? A, और angular motion में अल्फा। लीनियर मोशन में Acceleration कौन प्रोड्यूस करता है? फोर्स, और angular motion में यही काम कौन करता है? टॉर्क।
ठीक हो गया। अब इनको देखते हुए हम इक्वेशंस ऑफ मोशन में भी कुछ चेंज कर सकते हैं। बच्चों हमने इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ी है VF is equal to VI plus AT, ये है लीनियर मोशन के लिए। लेकिन अगर हमने इसको angular motion के लिए लिखना हो तो VF की जगह क्या आएगा, ओमेगा F, और ओमेगा I plus A की जगह क्या आएगा, अल्फा, और T वैसे ही आ जाएगा। इसी तरह से हमने पढ़ा 2AS is equal to VF square minus VI square। तो बच्चों क्या होगा, 2A की जगह क्या आएगा, अल्फा, S की जगह क्या आएगा, थीटा, और VF की जगह ओमेगा F, और VI की जगह ओमेगा आई। तो ये angular motion के लिए, लीनियर मोशन के लिए, angular motion के लिए, लीनियर मोशन के लिए। इसी तरह से हमने पढ़ा बच्चों S is equal to VT, और S की जगह हम क्या यूज करेंगे, थीटा, V की जगह ओमेगा, और T हमारे पास वैसे ही आ जाएगा। इसी तरह से बच्चों हमने पढ़ा S is equal to VIT plus half AT square। तो इसी को अगर मैं angular motion के लिए लिखूं तो S की जगह क्या आ जाएगा, थीटा, VI की जगह omega I T plus half A की जगह अल्फा और T square. तो बच्चों ये जो ब्लू में आपको नजर आ रही हैं ये हैं इक्वेशंस ऑफ मोशन उन ऑब्जेक्ट्स के लिए जो यूनिफॉर्म या कांस्टेंट Acceleration से मूव कर रहे होते हैं। तो ये लीनियर मोशन के लिए हैं, और ये जो ग्रीन वाली हैं ये angular motion के लिए हमारी इक्वेशंस ऑफ मोशन है। तो बच्चों इस लेक्चर में हमने क्या देखा, हमने एंगुलर वेरिएबल्स को सबसे पहले डिस्कस किया, जिसमें हमने angular position, angular velocity, angular acceleration, angular displacement, ठीक है, और उसके बाद फिर हमने देखा कि हमारे जो लीनियर वेरिएबल्स हैं और जो एंगुलर वेरिएबल्स हैं उनके दरमियान क्या रिलेशन है, और आखिर में हमने जो कुछ यहाँ पर क्वांटिटीज़, कुछ इक्वेशंस ऑफ मोशन को देखा। तो अगर कोई क्वेश्चन आपके जहन में है, कोई बात आपको अभी भी समझ नहीं आई, तो आप कमेंट में अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं।